मान्यता के अनुसार हनुमान जी एक युद्ध हारे थे, जिसकी katha नीचे बताया गया है। हनुमान जी और मच्छिंद्रनाथ के बीच हुए युद्ध की कहानी इस प्रकार है। हनुमान जी ने मच्छिंद्रनाथ जी की परीक्षा लेने के लिए युद्ध के लिए ललकारा। हनुमान जी ने मच्छिंद्रनाथ जी पर सात बड़े पर्वत फेंके, लेकिन मच्छिंद्रनाथ जी ने मंत्रशक्ति का इस्तेमाल करके उन्हें वापस भेज दिया। हनुमान जी ने मच्छिंद्रनाथ जी पर सबसे बड़ा पर्वत फेंका, लेकिन मच्छिंद्रनाथ जी ने समुद्र के पानी की बूंदों को वाताकर्षण मंत्र से सिद्ध करके हनुमान जी पर फेंका। पानी की बूंदों से हनुमान जी का शरीर स्थिर हो गया और वे हलचल करने में असमर्थ हो गए। हनुमान जी की दशा देखकर उनके पिता वायुदेव वहां पहुंचे और मच्छिंद्रनाथ जी से हनुमान जी को क्षमा करने का अनुरोध किया। मच्छिंद्रनाथ जी ने हनुमान जी को क्षमा कर दिया और हनुमान जी अपने वास्तविक रूप में आ गए। हनुमान जी ने मच्छिंद्रनाथ जी से कहा कि वे नारायण के अवतार हैं, फिर भी उन्होंने उनकी शक्ति की परीक्षा लेने की कोशिश की थी। मच्छिंद्रनाथ जी ने हनुमान जी को क्षमा कर दिया। मान्यताओं के मुताबिक हनुमान जी को तीनों लोकों में कोई नहीं हरा सकता।